हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। फाइनली Catholic Syrian Bank की तरफ से एक नया वैकेंसी आया हुआ है 2021 का। सबसे अच्छी बात है इसमें आपका डायरेक्ट ऑनलाइन इंटरव्यू के बेसिस पे सिलेक्शन होने वाला है। कोई एग्जाम नहीं है, कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। सारे के सारे फ्रेशर कैंडिडेट इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे और ऑल ओवर इंडिया ये जॉब है। ठीक है, बात की जाए इसमें आपकी सैलरी की तो अप्रॉक्स सत्ताईस हज़ार रुपये पर मंथ तक यहाँ पे आपकी सैलरी होगी। ओके, तो बहुत ही अच्छा वैकेंसी आया हुआ है, जरूर से इसके लिए अप्लाई करिएगा, बिल्कुल भी मिस नहीं करना है इस तरह की वैकेंसी जितनी भी आती है तो। ओके, चलिए मैं आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर दिखाता हूँ कि किस पोस्ट का वैकेंसी आया हुआ है और किस तरीके से आपको इसके लिए अप्लाई करना है। सो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके इस पर पहुँच सकते हो, फिर यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं बिजनेस डेवलपमेंट एग्जीक्यूटिव, इस पोस्ट के लिए आपका वैकेंसी आया हुआ है 2021 का। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्सपीरियंस की अगर हम लोग बात करें तो जीरो से आठ साल का एक्सपीरियंस इसमें मांगा गया है, मतलब कोई भी फ्रेशर कैंडिडेट इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकता है। ये जॉब आपका पाँच नवंबर 2021 को पोस्ट किया गया है, तो एकदम लेटेस्ट है, जरूर से इसके लिए अप्लाई करिएगा। जॉब लोकेशन की अगर मैं बात करूँ तो दिल्ली में आपका जॉब लोकेशन रहेगा जनकपुरी में। ओके, लेकिन सारे स्टेट के कैंडिडेट इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसको अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है 19 नवंबर 2021 है, तो जितना जल्दी हो सके इसके लिए अप्लाई कर दीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, बात की जाए ओपनिंग की तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक, लेकिन एक वैकेंसी नहीं आती दोस्तों, एक वैकेंसी नहीं है, बहुत सारी वैकेंसीज आती है। तो एक यहाँ पे आपको दिख रहा है पोस्ट एक ही है, वैकेंसी इसमें बहुत सारी रहती है, तो इसलिए ज़रूर से अप्लाई करिएगा। स्किल की बात की जाए तो रिलेशनशिप बिल्डिंग आप में स्किल होना चाहिए, कस्टमर एक्वाजिशन की स्किल आप में होना चाहिए, कस्टमर सर्विस की स्किल आप में होना चाहिए, क्रॉस सेलिंग की स्किल, बिजनेस डेवलपमेंट की स्किल, डायरेक्ट सेल्स की स्किल, कम्युनिकेशन स्किल, ये सारी स्किल्स आप में होना चाहिए। इसमें से कोई भी स्किल आप में है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर हम लोग बात करें तो बैचलर डिग्री वाले अप्लाई कर सकते हैं, मतलब सारे के सारे ग्रेजुएट कैंडिडेट इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जॉब डिस्क्रिप्शन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपका जो है सेल्स ओरिएंटेड ये जॉब रहेगा, sales and marketing of current account and saving account, ये आपका यहाँ पे जॉब रहेगा। टारगेट अचीव करना, फंड वैल्यू को मेंटेन करना और जो दूसरे प्रोडक्ट है उनको क्रॉस सेल करना, ये आपकी सारी की सारी यहाँ पे जॉब डिस्क्रिप्शन रहेगी। ठीक है, मतलब सेल्स ओरिएंटेड जॉब है तो आप आसानी से इसको कर सकते हो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हो तो। बाकी एज लिमिट की अगर हम लोग बात करें तो कोई एज लिमिट नहीं है, किसी भी एज के कैंडिडेट इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, बहुत ही अच्छा वैकेंसी आया हुआ है, बिल्कुल मिस नहीं करना है। अप्लाई करने के लिए सिंपल सा आपको अप्लाई बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप अप्लाई बटन पे क्लिक करोगे ये बोलेगा लॉगिन करो, तो सिंपल सा आपको ओके पे क्लिक करना है। ओके पे जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। अगर आपके पास पहले से अकाउंट है तो लॉगिन कर लीजिएगा, नहीं है न्यू यूजर हो तो आपको सिंपल सा न्यू यूजर पे क्लिक करना है। जैसे आप न्यू यूजर पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आएगा। इसमें अपना नाम, email ID, mobile number, password, confirm password डाल के साइन अप कर लेना है। उसके बाद साइन इन कर लेना है, जो भी डिटेल मांगता है फिलअप कर देना है, अपना रिज्यूमे अपलोड कर देना है, आपका फॉर्म सक्सेसफुली अप्लाइड हो जाएगा। विद इन फ्यू डेज अगर आप शॉर्टलिस्टेड होते हो तो ही आपको इंटरव्यू का मेल आएगा।
इंटरव्यू क्रैक करने के बाद यहाँ पे आपको सक्सेसफुली जॉब मिल जाएगी बिना कोई पैसे खर्च किए, ठीक है। कोई पैसा नहीं लगने वाला है, फ्री ऑफ कॉस्ट ये जॉब है, जरूर से इसके लिए अप्लाई करिएगा। ओके फ्रेंड्स, आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Good bye.